किसान भाइयों नमस्कार, मैं हूं गोविंद पटेल। एक कहा जाता है कि आपको जो है अगर धान के कल्ले अच्छे से बढ़ाना है तो आपको जो है Sagarika या फिर Biovita का प्रयोग करना चाहिए। तो आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप Sagarika का Sagarika Z plus plus, Sagarika gold और Biovita दोनों मतलब तीनों में से हम लोग किसका इस्तेमाल करें उसके बारे में भी मैं आपको बताऊंगा और इनको जो है देने की तरीका भी मैं आपको बताऊंगा। देखिए, हाल ही में इक्को का जो Sagarika तो फेमस ही है और अभी हाल ही में उसने Sagarika gold नाम से एक प्रोडक्ट निकाल दी है।
जो है इक्को इक्को ने जो Sagarika दोनों में अंतर की मैं अगर बात करूं तो दोनों में अंतर की मैं अगर बात करूं तो Sagarika gold में जो है ह्यूमिक एसिड और फ्लोइक
Sagarika gold नाम से एक प्रोडक्ट निकाल दी है। Sagarika gold में जो है ह्यूमिक एसिड और फ्लोइक एसिड का कॉम्बिनेशन रहता है। अगर ह्यूमिक एसिड और फ्लोइक एसिड को हटा दिया जाए तो Sagarika जेड प्लस प्लस और Sagarika gold दोनों समान होता है। कीमत की मैं अगर बात करूँ तो Sagarika का चार सौ पंद्रह रुपये पड़ता है दस के जी का और Sagarika gold का कीमत पड़ता है छः सौ रुपये दस के जी का। अब हम लोग बात करते हैं कि इससे क्या वाकई टिलरिंग या फिर जो कल्ले फूटते हैं कि नहीं। देखिए, धान की जो अगर हम लोग शुरुआती में जब रोपाई करते हैं तो रोपाई के लगभग 20-21 दिन बाद जो है वो अपने टिलरिंग के स्टेज में आ जाती है, क्योंकि लगभग जो है रोपाई के लगभग 15-17 दिन तो उसको अच्छे से जड़ पकड़ने में ही लग जाता है। तो उसके बाद जो है इसमें टिलरिंग के स्टेज आ जाते हैं। तो Sagarika या फिर Biovita दोनों में से किसी का भी अगर आप इस्तेमाल करना चाहते हैं तो आपको जो है आठ से लेकर दस के जी तक जो है आपको रोपाई के दस दिन बाद और दूसरा जो है तीस से चालीस दिन के बाद आपके जो खेत में आपको डालना रहता है। तो अगर आपको जो है अच्छा से रिजल्ट चाहिए और आप एक बार अगर आप डालना चाहते हैं Sagarika या फिर Biovita किसी को भी, तो आपको जो है रोपाई के लगभग 25 दिन बाद जब उसमें आप नाइट्रोजन डालते हैं, यूरिया डालते हैं, उस वक्त आपको जो है मिक्स करके आपको एक बार में भी 10 केजी दे के जो है आप इसको अच्छे तरीके से निपटा सकते हैं और निश्चित तौर पे उससे जो है आपके कल्ले भी बढ़ते हैं। साथ ही साथ ये Sagarika का जो ये दानेदार रहता है या फिर Biovita का जो रहता है दानेदार, इसके कुछ गुण भी होते हैं, उसके बारे में हम लोग थोड़ा सा चर्चा कर लेते हैं। ये जो ये जो तीनों प्रोडक्ट है यह जो है समुद्री शैवाल से बना होता है और ख़ासकर ये उष्ण क्षेत्र के जो समुद्री शैवाल रहते हैं, खासकर लाल और पीले जो समुद्री शैवाल रहते हैं, उससे यह जो है बना रहता है। इसमें जो है प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट, अकार्बनिक लवण ऐसे बहुत सारे चीज़ होते हैं। साथ ही साथ इसमें जो है प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर के भी कुछ अंश होते हैं, ऑक्सिन, साइटोकिनिन, जिब्रेलिन, इस तरीके से इसमें चीज़ होती है। और इसका जो है आप आपके खेत में इस्तेमाल करते हैं तो उससे जो है जड़ का विकास होता है। एक्चुअल में टिलरिंग नहीं बढ़ती है, वो पौधे के जड़ जो है अच्छे तरीके से बढ़ते हैं, तो उससे जो है धान में कल्ले भी अच्छे तरीके से फूटते हैं। और साथ ही साथ कुछ हार्मोन्स और प्रोटीन इस तरीके से जो कॉम्बिनेशन होते हैं उसके वजह से भी जो है पौधे को मतलब उत्प्रेरित करता है कि वो अच्छा से ग्रो करे, अपने कल्ले को बढ़ाने के लिए भी उत्प्रेरित करता है। तो ये टू इन तरीके से ये लोग काम करते हैं। साथ ही साथ यह जो है मिट्टी में जो बैक्टीरिया रहते हैं, हमारे जो सूक्ष्म सूक्ष्म बैक्टीरिया रहते हैं, उसको भी ये सक्रिय करते हैं, क्योंकि इसमें अकार्बनिक जो तत्व रहते हैं उससे जो है ये बैक्टीरिया को कुछ हद तक खाना मिलता है और ये अपने आप को जो है ग्रो करने में ये अच्छे तरीके से होते हैं। विशेषकर जो राइजोस्फीयर बैक्टीरिया जड़ प्रणाली को बहुत बेहतर तरीके से बनाता है उसको भी यह जो है डेवलप करने में मदद करता है। तो कुल मिला के आपको जो है Sagarika या फिर Biovita दोनों में से किसी एक को आपको चूज़ करना रहता है, Biovita, Sagarika और Sagarika gold. अगर जो है आप सब्जी वर्गीय फसल में इस्तेमाल करना चाहते हैं तो Sagarika का जो गोल्ड है उसको इस्तेमाल करिए, और नॉर्मल नॉर्मल धान वगैरह के लिए आपको Sagarika जेड प्लस प्लस ही सफिशियंट है, और ये जो है आपके खर्चे भी कम करेगा और आपको सेम रिजल्ट जो है देखने को मिलेगा। तो आप जो है Sagarika या फिर Biovita में कंफ्यूज थे और टिलरिंग क्या वाकई इसमें होती है कि नहीं, इसमें भी अगर आप कंफ्यूज थे तो आपका कन्फ्यूजन दूर हो गया होगा। और इसका अगर आप इस्तेमाल करते हैं तो आपकी जो धान की क्रॉप है उसमें टिलरिंग की संख्या जो है बढ़ेगी निश्चित तौर पे। तो फिलहाल आज की वीडियो में बस इतना ही। इसी तरीके से वीडियो और देखने के लिए हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिएगा, नए हैं तो, और अगर आप पुराने हैं तो हमारे वीडियो को लाइक भी कर सकते हैं। तो फिलहाल आज की वीडियो में बस इतना ही। इससे संबंधित कुछ भी सवाल है, सुझाव हो तो प्लीज़ आप नीचे में कमेंट करिएगा, और वीडियो अच्छा लगा तो हर बार की तरह लाइक करके हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।